नमस्कार मित्रों, 27 अक्टूबर को विधु विनोद चोपड़ा द्वारा निर्देशित 12th Fail सिनेमा घरों में रिलीज की गई थी। अब इसे रिलीज किए हुए लगभग चार दिन का समय बीत चुका है और पिछले चार दिनों में फिल्म ने अच्छी कमाई की है। पहले दिन एक करोड़ से अधिक, दूसरे दिन लगभग ढाई करोड़ और तीसरे दिन तीन करोड़ से अधिक की अर्निंग की इस फिल्म ने। और अपने चौथे दिन यानी सोमवार को वर्किंग डे होने के पश्चात भी एक करोड़ से अधिक की कमाई की है इस फिल्म ने। तो कुल मिलाकर अब तक आठ करोड़ अर्जित कर चुकी है ये। अब ये आंकड़ा देखने में आपको शायद छोटा लगे क्योंकि हमारे सामने पठान और जवान जैसी फिल्मों की तथाकथित सफलता का आवरण बुना गया है। एक दिन में पचास करोड़, साठ करोड़, तो हमें दो चार करोड़ की कमाई कुछ लगती ही नहीं है। ऐसा लगता है कि जैसे इसने तो कुछ किया ही नहीं, ये तो फ्लॉप हो रही है। लेकिन किन्हीं भी दो फिल्मों की कमाई की तुलना करने से पूर्व उनके बजट की तुलना भी कर लिया कीजिए। जवान और पठान जहां 250 से लेकर 300 करोड़ के भारी भरकम बजट में बनी थी, तो वहीं 12th Fail का बजट मात्र 10-15 करोड़ से अधिक किसी भी मूल्य पर नहीं होगा। तो ऐसे में मात्र चार दिन में आठ करोड़ की अर्निंग एक बड़ी सफलता है। और इस सफलता का मुख्य कारण किसी एक्टर का स्टारडम नहीं बल्कि कंटेंट है। 12th Fail की कहानी ही इस फिल्म की जान है। आईपीएस मनोज शर्मा जी के जीवन पर आधारित यह फिल्म प्रत्येक व्यक्ति के लिए प्रेरणा का अपार भंडार है। कोई कितना भी कठोर क्यों ना हो, फिल्म के अंत में उसका हृदय बिना द्रवित हुए रह ही नहीं पाएगा। आपको अंदर तक झकझोर कर रख देती है यह फिल्म। आपको ये सोचने पर विवश कर देती है कि जब मनोज जैसा छात्र इतनी समस्याओं से घिरा होकर भी अपना स्वप्न पूर्ण कर सकता है तो हम क्यों नहीं। और इस फिल्म का सबसे सकारात्मक बिंदु है मनोज जी का सामान्य जीवन। वो जिस गांव से आते हैं, जहां रहते हैं, जिन जिन परिस्थितियों का सामना करते हैं, उन सभी से हम और आप जैसे सामान्य लोग खुद को जोड़ कर देख पाते हैं। तभी प्रेरणा का भाव जन्म लेता है कि ये तो बिल्कुल मेरे जैसा है और इसने कर दिखाया तो हम भी कर सकते हैं। इसीलिए 12th Fail film देखना आपके लिए, हमारे लिए और छोटे-छोटे बच्चों के लिए भी बहुत आवश्यक है, ताकि हम अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित हो सकें। और पिछले चार दिन में जनता ने जो प्रेम दिखाया है, उससे लगता है जनता ये बात समझ रही है। और अगले आठ से दस दिन में फिल्म अपना बजट भी रिकवर करके लाभ की स्थिति में आ जाएगी, जो कि इस प्रकार की कंटेंट आधारित फिल्मों के लिए बहुत अच्छी बात है। मित्रों, जब भी कोई एजेंडा आधारित फिल्म आए जो छल कपट झूठ से भरी हो, जो हमें झूठा इतिहास दिखाए, तो उसका विरोध कीजिए। लेकिन जब भी कोई अच्छी फिल्म आए जो हमें कुछ सिखाती है, हमें प्रेरित करती है, हमारा सच्चा इतिहास दिखाती है, तो उसका समर्थन कीजिए। यह हम सभी का कर्तव्य है, दायित्व है। आप देखते हैं यह फिल्म कितनी कमाई करती है, कहाँ तक जाती है। आप लोगों के क्या विचार हैं इस विषय पर, वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। वीडियो को यदि आपने अंत तक सुना है तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम, जय माँ भारती।